नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ आप सब ठीक हैं। आ, ये मेरा फ्री कुंडली चार्ट रीडिंग का एक और वीडियो बन रहा है, तो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। जिन लोग जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे और अभी अभी सब अभी देख रहे हैं इस वीडियो को, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा जी कि मैं फ्री कुंडली चार्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ, रीडिंग प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आप लोगों को भी अपनी रीडिंग करवानी है तो आप अपना बर्थ डिटेल, जैसे कि date of birth, time, place, नाम और अपने दो सवाल भेज दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये सब करते हैं और मेरा जो ये सब डिटेल्स हैं आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए। अगर आप ये करते हैं तो मैं आपकी कुंडली फिफ्टींथ ऑफ जुलाई तक इनको इसको भेज दीजिए, तो मैं आपकी कुंडली सिलेक्शन प्रोसेस में डाल दूंगा। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट हो जाती है तो मैं आपकी भी वीडियो अपडेट कर दूंगा। फ्री कुंडली चार्ट में आपकी भी वीडियो बन जाएगी और आपकी भी रीडिंग आ जाएगी, दो सवालों के जवाब मिल जाएंगे आपको। अब बात बनती है जी कि जिन्होंने अभी तक भेजा है लेकिन उनकी रीडिंग नहीं कर पाया, I am really sorry, really sorry, but आप रिपीट लिख के आप मुझे भेज दीजिए फिफ्टीन जुलाई और रिपीट लिख के व्हाट्सएप पे भेज दीजिए। मैं आप लोगों की कुंडली भी सिलेक्शन प्रोसेस में डाल दूंगा और अगर वो उसमें भी सिलेक्ट, सिलेक्ट करके जो जो चार्ट मुझे रीड करनी है मैं रीड करके दे दूंगा। और भी राउंड्स होते रहेंगे तो कोशिश करिएगा अपने हिसाब से जब आपको टाइम मिले तब आप भेज दीजिए। अब बात बनती है जी कि जैसे ये कुंडली जो है, मैं जो अब कुंडली पे देख लेते हैं, ये कुंडली जो है अंतु जी की है। अंतु जी ने भी ये मुझे फिर से रीडिंग करने के लिए बोली थी, क्योंकि पहली बार जब उन्होंने भेजा था तब मैं रीड नहीं कर पाया था, तो अब की बार उनकी चार्ट मैं रीड करके उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। उन्होंने रिपीट भेज के भेजा था। फिफ्थ फिफ्थ जुलाई तक जिनकी रीडिंग होनी थी उनकी रीडिंग मैं अभी पूरी नहीं हुई है, अभी एक या दो और रीडिंग होगी, तो एक और दो, एक और, एक और दो रीडिंग जो होनी है उसके बाद क्या बोलते हैं, आगे का जो लोगों का नहीं हो पाएगा वो लोग रिपीट लिख के भेज दीजिएगा। हालांकि रिपीट लिख के भेज दीजिए क्योंकि मैं रीडिंग शायद और एक ही करूं और उससे ज़्यादा फ्री कुंडली रीडिंग मैं प्रोवाइड ना करूं फिफ्थ ऑफ जुलाई तक की जिनकी रीडिंग हो चुकी है, जिनकी रीडिंग जिन्होंने अपनी रीडिंग डाली है, ठीक है। ये कुंडली अंतू जी की है, ये बाईस प्लस साल के हैं, अभी बाईस साल के हैं अंतू जी, यंग है काफ़ी, और इनकी कुंडली ये है और इनको financial anxiety है, relationship इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं इनके पर्सनल लाइफ में। इनकी महादशा चल रही है राहु की दो हज़ार पैंतीस तक महादशा चलेगी, अंतर्दशा शनि की चलेगी पच्चीस तक, मरकरी की अट्ठाईस तक, पच्चीस के बाद अट्ठाईस तक चलेगी, फिर केतु की एक साल की और वीनस की बत्तीस तक चलेगी दो हज़ार बत्तीस तक, ठीक है। शनि की अंतर्दशा में प्रत्यंतर चल रही है अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक और उसके बाद वीनस की लगेगी अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक के लिए।
सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, अक्टूबर तक का समय थोड़ा सा आपके लिए अकेलापन ला रहा होगा। दस अक्टूबर थोड़ा सा वेट कर, अक्टूबर तक का वेट करिए, उसके बाद थोड़ा सा सिचुएशन बेटर होगा। लेकिन ओवरऑल कुंडली अगर चार्ट करूँ तो फाइन, पहले financial anxiety पकड़ लेते हैं। भैया financial anxiety मुझे समझ नहीं आ रहा, एंग्जाइटी है या फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। फाइनेंशियल प्रॉब्लम तो मुझे उतनी दिखाई नहीं दे रही क्योंकि आपकी उम्र अंतु जी अभी काफ़ी कम है, अभी सिर्फ बाईस साल के हैं। आपको प्रॉब्लम्स अगर कुछ हो रही हैं या दिक्कतें हो रही हैं तो भैया अभी उम्र बहुत लंबी है, चलने दीजिए प्रॉब्लम्स को। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि प्रेजेंट में जीना सोचिए, आपको फ्यूचर की किस बात की टेंशन हो रही है, अभी तो बाईस साल के हैं आप, ठीक है, लेकिन आपको हो रही है तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि राहु इंसान को बहुत परेशान करता है। तीसरे घर में राहु बैठा है यहाँ पे, और तीसरे घर में राहु बैठ के इंसान के अंदर करेज तो लाता है, लेकिन आप मेहनत करेंगे तो अच्छा पैसा मिलेगा, अच्छा ग्रोथ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। लेकिन अगर मैं आप कंफ्यूज्ड हैं, आप, आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे राहु प्रॉब्लम देगा। तो आप अपनी कंफ्यूजन, अपने लाइफ के डिसीजन, फाइनेंशियल डिसीजंस लेने के लिए आपको करना क्या है जी कि फाइनेंशियल डिसीजंस लेने के टाइम पे सोच समझ के फाइनेंशियल डिसीजन लीजिएगा, ठीक है। अभी अंतर्दशा में शनि चल रहा है, शनि सेकंड हाउस में बैठ के रेट्रोग्रेड हो रखा है। रेट्रोग्रेड शनि का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, जब सेकंड हाउस में बैठा है शनि और रेट्रोग्रेड हो रखा है, अंतु जी मैं आपको सिंपल सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं तो ऐसा पॉइंट है कि फिक्स एसेट तो आपके पास है, लेकिन financial anxiety इसलिए हो रही है क्योंकि सब कुछ स्लो हो रहा है, ठीक है। शनि यहाँ पे बैठ के स्लो ग्रोथ देता है, रेट्रोग्रेड है, तो मैं आपको एक ही एडवाइस दूंगा जी कि सोच समझ के कुछ भी काम करते हैं तो सोच समझ के करिए। एक बार सोच लिया तो ठीक है, उसको दूसरी बार भी सोच सकते हैं, तीसरी बार भी सोच सकते हैं, उसके बाद करिए, क्योंकि शनि यहाँ पे बहुत स्लो प्रोसेस में आपको बेनिफिट देगा, लेकिन देगा। इसमें मून भी बैठा है, जुपिटर भी बैठा है, तो फाइनेंशियल बेनिफिट्स तो आपको फिक्स एसेट में बहुत अच्छा मिलेगा। अगर जुपिटर को देखें तो भाग्येश होके सेकंड हाउस में बैठा है, आयेश वयेश है लेकिन भाग्येश तो है ना। मून आपका फोर्थ हाउस का लॉर्ड होके कन्वीनियंस का होके सेकंड हाउस में बैठा है, तो आपको फिक्स एसेट पापा के थ्रू उनके बेनिफिट उनके उनके बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। पापा के हेल्थ को लेके थोड़ा सा आपको वरी होना चाहिए, लेकिन चलो ठीक है, आप उनका हेल्थ वो भी अपना ध्यान रखेंगे, वो सवाल मेरे से पूछा नहीं गया है। लेकिन मैं ये बोलूँगा कि शनि यहाँ पे बैठ के स्लो बेनिफिट दे रहा है, इसलिए फाइनेंशियल स्टेबिलिटी ग्रोथ होगी, लेकिन स्लो होगी। लेकिन एंग्जाइटी नहीं होनी चाहिए ना, ये राहु आपको एंग्जाइटी दे रहा है, एंग्जाइटी नहीं लेना है आपको। मैं आपको सिंपल लॉजिक में समझाऊँ तो फिफ्थ सॉरी फिफ्थ हाउस कह रहा हूँ, ज़िंदगी का फ्यूचर किसी ने नहीं देखा, ठीक है, आज है कल नहीं, क्या है क्या नहीं कुछ नहीं पता फ्यूचर का। प्रेजेंट आज है, पास्ट तो बीत चुका है, तो उसको लेके किस बात का टेंशन लेना। पास्ट से सबक लीजिए, फ्यूचर की टेंशन छोड़िए और प्रेजेंट में जीना शुरू करिए। प्रेजेंट में छोटी छोटी चीज़ें से भी इंसान खुश रह सकता है, ज़रूरी नहीं है उसे रोज़ बहुत बड़ी चीज़ चाहिए हो खुश रहने के लिए। तो रोज़ की ज़िंदगी में खुश रहने के लिए प्रेजेंट में जीना शुरू करिए, छोटी छोटी चीज़ों से खुश रहने की कोशिश करिए। दूसरा पॉइंट हुआ है, राहु यहाँ पे लैंग्वेज को और इंसान को थोड़ा सा अपने बारे में सोचने के लिए मजबूर करता है या अपना ही सोचता है इंसान। उस चक्कर में क्या होता है, इंसान क्या बोलते हैं, अपना ही सोचता रह जाता है और उसमें दूसरों के साथ उसका कम्युनिकेशन बनता नहीं है उतनी अच्छी तरीके से। तो आपका मैं एडवाइस दूंगा जी कि फाइनेंशियल बेनिफिट करवाने हैं तो आप दूसरों का भी कुछ भला करिए, दूसरों के साथ अच्छा रिलेशनशिप रखिए। हो सकता है ना जी कि उनसे मिले ना मिले, लेकिन ऊपर वाला आपको अच्छा बेनिफिट देते हैं। हालांकि तीसरे घर का बैठा हुआ राहु काफ़ी पावरफुल है और बहुत अच्छा है, आपके लिए बहुत अच्छा बेनिफिट देगा। पब्लिक डीलिंग में अगर आप जाते हैं, पब्लिक डीलिंग में आपको अच्छी बेनिफिट्स प्रोवाइड कर देगा राहु यहाँ बैठा हुआ, क्योंकि मरकरी के घर में बैठा और ये पब्लिक डीलिंग के हाउस में बैठा हुआ है। लेकिन आप सोचते थोड़े से डिफरेंट हैं, इसलिए आपको यहाँ प्रॉब्लम हो रही है। अब रिलेशनशिप पे बात आ जाती है तो ये अहम मुद्दा है। यहाँ पे राहु यहाँ पे बैठा हुआ इंसान को सेल्फ सेंटर कर देता है, सेल्फिश बना देता है, और शनि यहाँ पे आपके लैंग्वेज को जो 25 तक चल रहा है आपको जजमेंटल या जजी बना देता है। तो सामने वाला आदमी उन आपकी लैंग्वेज को जजमेंटल या जजी बना देता है। हो सकता है जी कि आपको ना लगे जी कि आप जजमेंटल हैं या कुछ है, आप बैलेंस हैं, आपको लगता हो आप बैलेंस्ड हैं, लेकिन सामने वाले को आप बैलेंस नहीं लगते, जजमेंटल लगते हैं। आप जज या आपको ज़्यादा आपके बारे में उसकी थिंकिंग थोड़ी सी ऐसी है जी कि हार्श लैंग्वेज है आपकी। और जब आप वो ओवरऑल आपकी पर्सनैलिटी देखता है तो उसको ये दिखाई देता है जी कि ये अपना तो जब काम होता है तब तो ये सब कुछ करवा लेता है, साम दाम दंड भेद सब कर लेता है, लेकिन दूसरे के बारे में तो ये बड़ा जजमेंटल हो जाता है। तो पॉइंट वो है जी कि इस पर्सनैलिटी से आपको इम्प्रूव करना है अपने आप को। इम्प्रूव ऐसे करना है जी कि जब अपने आप का जब रिलेशनशिप किसी के साथ बनाना पड़ता है ना अंतु जी, तो रिलेशनशिप बनाने के लिए दूसरे के साथ एक गिफ्ट का इंसान को इंसान सोचना चाहिए, टेक का नहीं सोचना चाहिए। जब आप गिफ्ट को सोचेंगे जी कि मैं कितना दे सकता हूँ, कितने किस इंसान के लिए कितना दे सकता हूँ, उतना अगर उसे दे पा रहे हैं तो आपका रिलेशनशिप पक्का अच्छा रहेगा। अगर उनसे कुछ नहीं मिलता तो आपको हार्श होने की ज़रूरत नहीं है, ऊपर वाला अपने आप दे देगा। दूसरा पॉइंट है, आप बहुत यंग हैं अभी, अभी आपको तो सीखना है चीज़ों को लेके, ठीक है। शनि स्लो प्रोसेस कर रहा है, आपकी आपकी रिलेशनशिप को भी स्लो कर दिया है। 25 के बाद आपके रिलेशनशिप अच्छे होंगे जब मरकरी की दशा चलेगी, अंतरदशा चलेगी। लेकिन राहु यहाँ पे कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करता रहेगा अगर आप सिंसियरली अपने आप को वर्कआउट नहीं करते हैं तो। अपने एटीट्यूड में प्रेजेंट में जीने का सोचिए और दूसरों का अच्छा सोचिए। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू है जी कि अपना सोचिए, ये नहीं जी कि अपना नहीं सोचेंगे, लेकिन अपना सोचते सोचते दूसरे का कोई नुकसान हो जाए या कुछ दूसरे का कोई कुछ नहीं, अब दूसरे का कोई दिल पे चोट लग जाए और आप अपना कर जाए तो कैसे रिलेशनशिप टिकेगा? नहीं तो आप इतना भी किसी के साथ कठोर मत होइए जी कि अपने बेनिफिट बेनिफिट को देखते हुए किसी के साथ कठोर मत होइए, ठीक है। बेनिफिट होगा, हाँ कोई आपको प्रॉब्लम दे रहा है, कुछ कर रहा है और आपको अल्टीमेटली यही लग रहा है जी कि भैया आप तो कुछ नहीं कर सकते, वो अलग पॉइंट है। लेकिन अपने साइड से पहले से ही बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड अपने बेनिफिट्स के लिए किसी को हार्ट हर्ट करना गलत होगा। तो अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो इसे मत करिए, अपने आप रिलेशनशिप सुधर जाएगा। गिफ्ट की पॉलिसी अपनाइए और जितना हो सके उतना दीजिए, ऐसा नहीं है जी कि पूरा ही दे दीजिए, लेकिन जितना हो सके उतना करिए लोगों के लिए, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आपका फाइनेंशियल बेनिफिट्स और रिलेशनशिप स्टेटस सब कुछ अच्छा हो जाएगा। थोड़ा टाइम दीजिए, 25 के बाद अच्छा होगा। केतु के समय में थोड़ा सा पर्सनल प्रॉब्लम होगा, लेकिन आपको ज्ञान मिलेगा, आप अपने आप के ऊपर डेवलपमेंट करेंगे और आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो 25 के बाद आपका समय 32 तक काफ़ी ठीक है, और इवन अभी भी जब वीनस लगेगा तो अच्छा चलेगा, आपके साथ दोस्ती होगी। लेकिन अपना थोड़ा सा अपना जो है पत्यंतर में जब वीनस चलेगा तब भी अच्छा रहेगा, लेकिन अपने आप को थोड़ा सा चेंज करिए, आपके चेंजेस होने पे आपके लिए अच्छा बेनिफिट मिलेगा। दूसरों के साथ चल के साथ चलने से ही दोस्ती बनती है। हाँ, ज़रूरी नहीं है जी कि ज़िंदगी में दूसरों के साथ चलना ही चलना है। तो अपना अगर अकेले चलने का रास्ता बनाया है तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राहु आपको बहुत बेनिफिट देगा, लेकिन दूसरों के साथ चल के चलिए। तो अगर आपको रिलेशनशिप में एंग्जाइटी हो रही है, financial anxiety हो रही है, तो दूसरों के साथ चलना सीखिए। financial anxiety नहीं हो, आप एंग्जाइटी होना और फाइनेंशियल प्रॉब्लम होने में फ़र्क है ना, तो financial anxiety को छोड़िए, राहु की प्रॉब्लम्स को छोड़िए, अपने आप को थोड़ा सा स्टेबल मेंटेलिटी पे लाइए, ठीक है। ये था मेरा एनालिसिस आपके लिए।